Hey guys, welcome to my channel इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि UPBID Intrance exam का जो examination form है जो आपका examination form आ चुका है उसे आपको कैसे fill करना है यानि बिना किसी mistake के सारी information आपको कैसे fill करनी है one by one सारी चीज़ें हम डीटेल में डिसकॉस करेंगे तो फिलहाल जो भी candidate है जो UP weird entrance exam देना चाहते हैं उनके लिए अच्छी खबर है कि आपका examination form आ चुका है आपको कैसे form फिल करना है वो सारी चीज़े हम देखते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है Google पे सरकारी result.com सर्च करना है जैसे ही आप सर्च करेंगे तो वहाँ कई सारी उसके बाद यहाँ सारी information दी हुई है कि online form आपका आ चुका है और उसके बाद जो university है वो बुंदेलखन university है यानि बुंदेलखन university कंड़क्ट करा रही है आपका entrance exam, UPBR entrance exam जो है और उसके बाद जो application form है वो आज से यानि तस तारीक से फिल होना स्टार्ट हो चुके है इनका last submission जो है form का वो तीन तारीक है यानि तीन मार्च तक आपके form फिल किये जाएंगे जनरल OBC EWS वालों के लिए जो examination form की जो fees है वो है 1400 रुपे SC STV वालों के लिए 700 रुपे है और अगर आपको बहुत सादा लेट कर देते हैं आप टाइमली submission नहीं करते हैं तो लेट fees आपको भढ़नी पड़ेगी लेट fees आपकी 2000 हो जाएगी तो कोई मतलब नहीं है इससे अच्छा है कि आप पहले ही form फिल कर लें क्यों जबरजस्ती fees को बढ़ा रहे क्योंकि या लेटी 1400 रुपए कम नहीं है तो यह सारी चीज़े हैं गाइस और उसके बाद यहाँ जो क्रिटेरिया ही कि इस examination form को कौन-कौन लोग फिल कर सकते हैं वो देख लीज यह minimum age 15 years होनी चाहिए यानि जो भी candidate फिल करना चाहते है minimum age 15 years होनी ही चाहिए उससे कम पर नहीं होगा और maximum age की कोई limit बात नहीं की गई है not declare है यहाँ उसके बाद क्या ही आपका 2 years यानि 2 years का कोर्स है बीच में लगनाओ उनिवरस्टी ने अपडेट दिया था कि 1 साल का हो जाएगा यानि बीच करने जा रहे हैं तो उससे पहले graduation कम्प्लीट किया ही होगा तो उसमें आपके 50% मार्क होने ही चाहिए नहीं है तो फिर आपको problem create हो सकती है फार्म को फिल करने में जो engineering candidate है यानि जिन्होंने बीटेक वगरा किया हुआ है उनकी जो minimum criteria है marks का वो 55% है तो यह सारी चीज़े हैं और यह सभी university इसमें क्या included है यानि इन सभी university में आप किसी भी university में admission ले पाएंगे interest exam देने के बाद आगे देखते हैं site document की बाद की गई है उसके बाद आप देखेंगे यहाँ apply online का form आ रहा है click here पर आपको click करना है यह site open हो जाएगी और इस site पर आपको यहाँ देखें दो option दिये हुए पहला है click here for new user registration click here for existing users क्या मतलब है इसका पहले वाले का मतलब यह है कि अगर आप पहली बार form fill करने जा रहे हैं इससे पहले आपने form fill नहीं किया है यह आपका first chance है जो लोग second chance है जैसे जिन लोगों का पहली बार में government college नहीं मिला तो दूसरी बार में देना चाहते हैं दूसरी बार में examination form दे के देखना चाहते हैं कि वो government college पासकते हैं नहीं तो उनके लिए second option है लेकिन जो पहली बार exam अपनी life में देने जा रहा है UPB ad entrance exam का उनके लिए पहला option तो आपको पहले option पर क्लिक करना है वो आप पर depend करता है कि आप कि इस category के हैं पहली बार fill कर रहे हैं या second chance है आपका तो उसके बार यह देख रही है अपलोड हो रहा है डेटा डेटा अपलोड होने के बाद यहां सारी instruction दिये हुए क्या क्या instruction दिये हुए वही last date कब है last date form submission की starting कब से है यह सब चीज़े दी हुई है application fees के बारे में दिया हुआ है CST सारी चीज़े दी हुई है और उसके बाद यहां कुछ document के बारे में बात की गई है पहला document valid email id email id की क्या importance है अगर आप गलत email id डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा problem create होगी क्योंकि जब आपका B.A.N.P.Rals exam का result result से पहले जब आपका वो आता है admit card तो admit card की notification आपकी email id पर आती है साथी साथ आपके phone number पर message पर भी आती है तो email id अगर आपका सही रहेगा तो आपका admit card जो आएगा registration number जो आएगा वो सभी चीज़े आपके email id पर आएगी और जब आपका result declare होता है तो आपको registration number के requirement होती ही होती है registration number नहीं है तो बहुत problem create होगी इसलिए सही email id डाले और साथ यसाथ जब आपका counseling होती है तो college से related update भी आपको email id पर मिलती रहती है आपको mobile number active होना चाहिए क्योंकि college आपको call करेगा जब आपकी counseling होगी तो इस time आपके लिए ये अच्छा रहेगा आधार card होना चाहिए passport size photo होनी चाहिए कितनी kb की होनी चाहिए ये भी यहाँ दिया हुआ है size आपके 50 kb होनी चाहिए यानि 50 kb की होनी चाहिए जिसे आप google पे जाके kb management करके photo kb management search करके वहाँ से manage कर सकते है scan signature भी होने चाहिए उसका भी size दिया हुआ है साथ ही साथ left or right finger जो index finger यानि अंगोठे के बगल में जो finger होती है उस index finger कहते है जिससे आप एक indicate करते हैं चीजों को उस finger के scan होनी चाहिए यानि scan finger होना चाहिए होते हैं नहीं scan finger आपने देखा होगा जब आप कभी आधार card जब बनवाने गया होंगे तो वहाँ एक छोटा सा machine रहता है उस पे scan किया जाता है fingers को तो वही आपकी दोनो right and left hand के finger scan होने चाहिए उसके आपके पास होना चाहिए वो fill करने में लगेगा साथ ही साथ photo ID proof यानि कोई भी proof में सबसे आसान यही है आधार card cast certificate अगर आप general से related है तो उसकी कोई requirement नहीं है general से नहीं है तो cast certificate लगेगा जिन लोगों के पास income certificate है वो income certificate आपना जरूर लगाए क्योंकि इसका फायदा आपको scholarship में मिलेगा तो जिन लोगों के पास है वो अपना income certificate जरूर से जरूर लगाए उसमें क्या है आपको उसका registration number यानि income certificate जो number होता वो फिल करना होगा साथी साथ copy भी लगानी होगी उसकी और क्या-क्या मांगा गया है यहाँ वही सब चीजे हैं सब category उसके बाद यह सब पढ़ने के बाद आपको नीचे आ जाना है उसके बाद यहाँ I agree पर क्लिक कर देना है यह यहाँ थोड़ा से instruction आ रहा है प्राइवेशे पॉलिसी इसे भी आपको close कर देना है उसके बाद यह page आपके सामने open हो जाएगा क्या करना है हाँ आपको अपना पूरा name फिल करना है कोई भी नाम फिल कर दीजे मतलब अपना नाम ही फिल करना मैं तो ऐसे ही आपको बताने के लिए फिल कर रही हूँ लेकिन आपको अपना नाम ही फिल करना है यह मैंने नाम डाल दिया झाल झाल झाल